हाई फ्रेंड, दिटाइच डिजिटल में अप लोगों का स्वागत है मैं आज आफ लोगों को वाट्सप के मेसेज़ेस जो आते हैं आप लोगको वाईस मेसेज आते या आप किसी को वाईस मेसेज करते है कि तो आप लोग उसको फाइल मेनेजर में जाने के बाद इस तरह के फाइल दिखाई देथ्य है जो उपर आप लोग समाती नमबर की फाइल आप लोग देख रहे हूँ वह एक voice message है लेकिन आप लोग इधर से उसको सुन नहीं सकते हैं देखो यह application काम नहीं करता है और देखो center वाला है MP3 का संबल है आप लोग उसको open करेंगे तो यह आप लोग को आवाज आएगी जो आवाज है इसका आवाज आवाज आप लोग सुनाई देगी अभी मैं वार्चव में आप लोग को जाके दिखाता हूं ए तीन फाईल दिखो आप लोगम इधर चालू करेंगे तो आप लोगiben को सुनाई देता है मैं आप दूसरी फाईल आप लोगो सुनाता हूं और तीसरी फाईल सुनाता हूं देखो जब आप लोग को इस तरह की फाइल आती है तो इदर देखो कुछ फाइल इस तरह बन जाते है इसको ओपस कहते हैं और यह दूसरी MP3 है आप लोग अगर इधर आने के बाद आप लोग इसको किदर भी शेर कर सकते हैं इमेल में या किदर भी और इसको बीना सॉप्टेर के आप लोग इसको सुन सकते हैं लेकिन इसके लिए आप लोग यह जो उपर की फैल है अभी मैंने सेलेट किया है इसके लिए आप लोग WhatsApp के अंदर से ही सुन सकते हैं और उदर से इसा ही direct आप लोग share कर सकते हैं अगर आप लोग इदर से फाइल डिलिट हो गई तो आप लोग उदर से सुन भी नहीं सकते मैं आप लोग का अभी इस तरह की फाइल आएगी यह आप लोग का boss है company में की काम करते हैं और आप लोग को कोई voice message करते हैं तो आप लोग को उस data को save करना है MP3 में करना है और इसको कैसे MP3 में करना है उसी के बारे मैं वीडियो में बताने वाला हूँ अगर वीडियो आप लोग को आची लगे तो like करो और आप लोग हमारे चैनल में नए हो तो subscribe करके support करो क्योंकि मैं इधर ऐसे कुछ tech related वीडियो आप लोड करते रहता हूँ और भी हमारे वीडियो से आप लोग playlist में या video folder में जाके देख सकते मैं अभी आप लोग को यह दो file है इसको MP3 में convert करके आप लोग को दिखाऊंगा क्योंकि आप लोग समझते है यह file कुछ काम की नहीं है यह भी MP3 है लेकिन आप लोग को इसको MP3 में convert करना पड़ता है मैं इसको कैसे MP3 में convert करना है उसी के बारे में एक वीडियो में बाताने वाला हूँ वीडियो को पुरा देखते रहे है आप लोग जब play store में जाएंगे तो आप लोग को सर्च करना है ओपोस बोलके ओपोस एंड देखो ओपोस एंड ऐसा सर्च करते है उपर आप लोग को एक लोगो नजर आएगा उसको क्लिक करो जब आप लोग क्लिक करेंगे इसको इस software को install करो अभी मैंने install किया हूँ अगर आप लोग इसका link चाते है तो मैं मेरे वीडियो के description में दाल दूँगा अप लोग वहाँ से भी इसको download कर सकते हैं अभी देखो मेरा वो दो file है दो file इदर आ गया वो direct ले आगर आपके mobile में इसे file कितनी है वो पूर आप लोग इदर शो करेगा मेरे mobile में बहुत file थे मैंने delete किया क्योंकि वीडियो बनाने के लिए दो file रगा अभी आप लोग को मैं इसको convert कैसा करना है उसी के बारे में बताऊंगा यह software आप लोग को free में मिलता है और film में इसको use कर सकते है अगर आप लोग इसका add नहीं चाहिए add निकालना चाहते है तो इसको pay करना पड़ेगा लेकिन हम लोग add के साथ ही free में use करेंगे तो इसके लिए अगर आप लोग direct सुनना चाहते है तो आप लोग पहले वाले को click कर सकते है देखो आप लोग सुन सकते है आवास देखो मैं पहले उदर जाके file manager में जाके click करने के बाद वो नहीं काम कर रहा था लेकिन इदर आते देखो touch करते है यह काम कर रहा है अभी मैं दूसरा वाला अब लोग को आवास सुनाता हूं इस तरह आभी इसको mp3 में convert करने के लिए देखो बीच का जो second number mp3 है उसको click करना है जो उपर आप लोग को red जो घूम रहा है वो एक convert हो रहा है बाद में देखो one file converted बाई यह premiere version ऐसा आगर आप लोग को दिखाई देगा तो आप लोग को बाई नहीं करना है cancel करना है बाद में देखो add आएगा तो उसको ए करो बाद में देखो इधर MP3 आप लोग का convert हो गया देखो अभी मैं दूसरा convert करके दिखाता हूं देखो उपर आप लोग को देख सकते converted बोलके अभी मैं नीचे वाला convert करता हूं इस तरह जो आप लोग का file आएगा कि कोई भी आप लोग को इस तरह के messages बेजेंगे तो आप लोग इसको MP3 में convert करके रखो क्योंकि MP3 में convert करने के बाद आप लोग Facebook में या दूसरे कुछ IOMO कौन से भी दूसरे application में आप लोग directs share कर सकते हैं लेकिन आप लोग जो ऐसा file है जो मैंने आप लोग को इधर file manager में दिखाया था इस तरह का file आये तो आप लोग किधर भी इसको share नहीं कर सकते अभी देखो हम लोग convert होगे हमारा दो भी file अब यह convert file किधर देखना है आप लोग को मैं दिखाता हूँ यह convert file आप लोग को file manager में जाके यह के इसका further open करना है जो यह software का नाम है उसी का further में आप लोग को जाना है उसी के file में जाना है आप लोग को उसका file का नाम है opus-lw बलके है देखो opus and gf manager के नीचे है आप लोग को उसको open करना है जब आप लोग उसको open करेंगे तो बाद में इदर फिर एक folder आएगा आभ्व बहुत लिफ है आप लोग बाद में इसको अब फिर open करो ओपन करने के बदल यदर आप लोग देख सकते आभी हमारा जो वु फunyaसे लापर में इसको चुन सब्सक्राइब जो चाहिए फह्या आप लोग उदर जाके और कर सकते है वह स्वाप्टेर में अगर आप लोग के वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो और आप लोग हमेरे चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब करके सप्पोर्ट करो मैं इसे टेक रिडिटर इधर वीडियो अपलोड करते रहता हूं और क्या हमारी वीडियो से आप लोग प्लेलिस्ट में या वीडियो फोडर में जाके देख सकते हैं